ई लाइव Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 14 जनवरी 2022 के Himachal Pradesh राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, man portable anti tank guided missile का परीक्षण किसके द्वारा किया गया है? देखिए, इसका परीक्षण किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। ये प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस जो भी हमारा देखिए साइंस साइंटिफिक जो भी यहाँ पे होता रहता है हमारी कंट्री में से, वहाँ से प्रश्न जरूर हमें देखने को मिलते हैं। किस राज्य को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 की राज्य श्रेणी में प्रथम स्थान हासिल हुआ है? तो इस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। वर्तमान में यदि आप देखें सबसे ज़्यादा सुर्खियों में उत्तर प्रदेश है, क्योंकि यहाँ पे विधानसभा के चुनाव प्रस्तावित है। 403 सीट्स है यहाँ पे विधानसभा की। पूरे भारत का सबसे बड़ा राज्य है। यदि विधानसभा की सीटों की बात की जाए, पॉपुलेशन की बात की जाए, तो यहाँ पे वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। योगी आदित्यनाथ जी यहाँ के मुख्यमंत्री है। और दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी है जो कि एक कड़ी प्रतिद्वंदी मानी जाती है वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की। अखिलेश यादव उस पार्टी का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में जो मार्च महीने में परिणाम आएगा किस तरफ जाएगा। कौन सी भाषा भारत के शास्त्रीय भाषा की आधिकारिक सूची में शामिल नहीं है? तो देखिए यहाँ पे अभी बंगाली भाषा को इसमें सम्मिलित नहीं किया गया है। हाल ही में किसने आईएनएस विशाखापट्टनम से ब्रह्मोस मिसाइल के उन्नत सी टू सी संस्करण का परीक्षण किया है? तो इसका परीक्षण भी देखिए डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट वन is इकोरैप किस संस्थान द्वारा जारी की जाने वाली एक प्रमुख रिपोर्ट है? देखिए जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव स्तर की परीक्षाएं होती है तो उसमें तो निश्चित तौर पे यहाँ से प्रश्न देखने को मिलता ही है, तो आप इसको अच्छे से मेमोराइज कर लीजिएगा। जो इकोरैप रिपोर्ट है इसे एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा इसे जारी किया जाता है। एम्बीलिम्पिक्स दिव्यांग व्यक्तियों के लिए किस क्षेत्र में आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता है? देखिए याद रखिएगा, एम्बीलिम्पिक्स एक दिव्यांग प्रतियोगिता है, किस क्षेत्र में ये आयोजित होती है? तो ये कौशल प्रदर्शन से संबंधित है। आजकल इस तरह के प्रश्न भी हमें निश्चित तौर पर देखने को मिल रहे हैं। देखिए एक दिव्यांग बच्चों से हो गया, पर्यावरण है, आपदा है, यहाँ से बहुत प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। कपिल मुनि मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए पश्चिम बंगाल के गंगा सागर में कपिल मुनि मंदिर स्थित है। संजय झील किस क्षेत्र, किस केंद्र शासित प्रदेश की आर्द्रभूमि है? देखिए आर्द्रभूमि को वेटलैंड भी कहा जाता है, तो संजय झील है नई दिल्ली की आर्द्रभूमि।
सी ड्रैगन 22 सैन्य अभ्यास में देशों का कौन सा समूह भाग लेता है? इंडो पैसिफिक जो देश है सी ड्रैगन 22 में सैन्य अभ्यास में समूह जो देशों का समूह है ये भाग ले रहा है। निर्भया कड़ी अभियान किस राज्य से संबंधित है? तो याद रखिएगा निर्भया कड़ी अभियान है आपका उड़ीसा राज्य से संबंधित। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय उजाला कार्यक्रम लागू करता है? तो उजाला कार्यक्रम है विद्युत मंत्रालय का। आगे हम डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh के बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, Himachal Pradesh सरकार मछली व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए कितने प्रतिशत अनुदान दे रही है? तो 60% अनुदान Himachal Pradesh सरकार दे रही है ताकि बेरोजगार युवा मछली व्यवसाय करके भी अपना आजीविका का स्रोत जनरेट कर सके। Himachal Pradesh के कितने पुलिस अधिकारियों एवं कर्मचारियों को पुलिस प्रशिक्षण उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह पदक से केंद्रीय गृह मंत्री पदक से नवाजा गया है? चार इसकी संख्या है। कमेंट सेक्शन में आप इन चारों अधिकारियों और कर्मचारियों के नाम बताइएगा। देखिए कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक चल रहा है, इसके बीच में भी पुलिस प्रशासन का रोल बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। राष्ट्रीय औषधीय पादप बोर्ड ने तीन साल के लिए चालीस लाख दस हजार दो सौ उनतीस रुपए की in vivo and in vitro study on synergistic effect of medicinal plants in breast cancer of mice नामक परियोजना किस केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए स्वीकृत की है? तो इसे स्वीकृत किया गया है केंद्रीय विश्वविद्यालय Himachal Pradesh के लिए। साथ में आप याद रखिएगा यह परियोजना स्कूल ऑफ लाइफ साइंस के लिए भी मंजूर की गई है। सिंकुला दर्रे का निर्माण किसके द्वारा किया जाएगा? तो देखिए सिंकुला दर्रे का निर्माण किया जाएगा बीआरओ के चीफ के द्वारा। साथ में आपको याद रखना है बीआरओ के जो वर्तमान में इंजीनियर चीफ इंजीनियर है उनका नाम है जितेंद्र प्रसाद। ईला Study कोरोटिन वेबसाइट को विजिट कीजिएगा, नवीनतम किताबें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। नवीनतम किताबों की श्रेणी में हम आपको अपडेट करना चाहते हैं। जेओआईटी के लिए बहुत ही बेहतरीन किताब है ईला Study टीम की, जिसमें कंप्लीट आपको सिलेबस मिलता है कंप्यूटर का, जो कि संक्षिप्त नोट्स की फॉर्म में है। चैप्टर में आपको थ्योरी मिलेगी, समरी में है चैप्टर की संक्षिप्त में उसकी समरी डाली गई है, सिंगल लाइनर है, एब्रीविएशन है और एमसीक्यू है। हर चैप्टर की रूपरेखा इसी तरह से रखी गई है। साथ में 30 ओल्ड क्वेश्चन पेपर इस किताब में संग्रहित किए गए हैं, जिन्हें पढ़ के आपको पता चल जाता है कितनी महत्वपूर्ण इस किताब की अध्ययन सामग्री है। किताब का तृतीय भाग HP GK National और इंटरनेशनल जीके को लेकर के है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये किताब है और 10 मॉडल टेस्ट पेपर भी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। यदि आप इन मॉडल टेस्ट पेपर के साथ अपने परीक्षा के एग्जाम को समझने का प्रयास करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको ये सफलता प्राप्त दिलाएगी। तो thank you very much, keep watching Ela Study YouTube channel.